जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बीपीएससी की तरफ से शिक्षक बहाली की प्रक्रिया चल रही है। दूसरे चरण में ये बहाली की प्रक्रिया है, जहां पर अब 1,20,000 की टोटल बहाली की प्रक्रिया होने वाली है। इसमें कई पद जोड़े गए, जैसे कि कल्याण विभाग की भी वैकेंसी जोड़ी गई और साथ ही साथ क्लास 1 to 5 की भी जो बची हुई सीटें थी उनको भी जोड़ी गई। तो ये टोटल वैकेंसी अब 1,20,000 या 22,000 की हो सकती है और हो चुकी है। चूंकि अब यहाँ पर जो है छात्र फॉर्म भर चुके हैं और छात्रों ने जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है वो भी छात्र यहाँ पे मांग कर रहे हैं कि सर हमने रजिस्ट्रेशन तो कर दिया है, पेमेंट नहीं कर पाए हैं, या बहुत सारे छात्र जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना ही भूल गए हैं। तो ये क्यों हुआ है? ये कुछ गलतियां हैं उन छात्रों की भी जिन्होंने अपना यहाँ पे फॉर्म ही नहीं भर पाए हैं या पेमेंट नहीं कर पाए हैं, क्योंकि छात्रों को पता था कि यहाँ पे समस्या आने वाली है लास्ट डेट में। बहुत सारे छात्र लास्ट डेट में उठकर आते हैं, फॉर्म भरते हैं, लेकिन आयोग भी यहाँ पर जो है उसके ऊपर संज्ञान लेने वाली है। हो सकता है कि आप लोग का रजिस्ट्रेशन करने का भी डेट दे दिया जाए, जैसे कि खबरें आ रही हैं। लेकिन अगर ये चीजें नहीं होती है तो आप लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये सीधी सी बात है यहाँ पर। लेकिन मांग हम लोग करेंगे, क्योंकि वेबसाइट भी डिस्टर्ब रहा है इन दिनों में, तो यहाँ पर वेबसाइट डिस्टर्ब रहा है और ये फिर 3 दिन यहाँ पर वेबसाइट पे बोला गया कि मेंटेनेंस का कार्य चल रहा था, तो हो सकता है कि 1 या 2 दिन जो है आपको रजिस्ट्रेशन करने का, पेमेंट करने का भी लिंक एक्टिवेट कर दिया जाए। लेकिन जो छात्र यहाँ पे पेमेंट कर चुके हैं, रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अब वो दूसरे चरण में जा चुके हैं, तो वो क्या करेंगे उनके सामने अगर ऐसी समस्या आ रही है तो वो क्या है समस्या, मैं उसी के ऊपर आज ये वीडियो लेकर आया हूं दोस्तों। क्लास 9 to 10 की छात्रों की समस्या है ये। छात्र इस चीज को लेकर बहुत सारे कमेंट भी किए हैं और इस चीज को लेकर बहुत सारे मैसेज भी आए हैं हमारे पास, जहां पे वो अपने फॉर्म को भरने को लेकर, क्योंकि क्या है कि जिन छात्रों का ग्रेजुएशन में 50% से कम है, यानी कि 49.5% भी है, तो वो छात्र अंडर ग्रेजुएट में यानी कि अपना जो है स्नातक में जो है 50% से कम मार्क्स रखे हैं, तो क्या वो योग्य नहीं है आवेदन करने को लेकर? तो यहाँ पर योग्यता को लेकर एक लाइन लिखा गया है जो कि एनसीटीई के द्वारा ही इसको अपडेट किया गया है। क्या है वो चीजें मैं आपको समझाने आया हूं। अगर आपको इसके ऊपर ज्यादा मतलब पता है इस चीज के बारे में तो आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताइएगा इस चीज के क्या ये बातें सही है या गलत है, इसके ऊपर भी जरूर कमेंट कीजिएगा। तो चलिए सीधे लिए चलते हैं। और ये अगर आपको भी समस्या हो रही है तो प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि सरकार के कानों तक ये बात जाए और इसके ऊपर जो है सुधार करने का वो प्रयास करें। दोस्तों आप आएंगे बीपीएससी की वेबसाइट पे और आपको 4 नवंबर वाला जो है ना नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे जो 4 नवंबर को एक नोटिफिकेशन दिया गया था, इस नोटिफिकेशन के एडवर्टीजमेंट को डाउनलोड कर लेना है। ये काम आप कर लीजिएगा और इसको पढ़ने का कोशिश कीजिएगा। जो समस्या आ रही है मैं सीधे उसी के ऊपर चर्चा कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो है बोला गया है क्लास 9 to 10 की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो देखिए सीधी सी बात है, आपका पहला तो भारतीय नागरिक होना जरूरी है, यानी कि ऑल इंडिया वैकेंसी है। दूसरी चीज, ये बात होती है बिहार की वैकेंसी है तो यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात की जाती है। यह अन्य किसी राज्य में जो है ना सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर चर्चा ही नहीं होती है। ये क्यों होती है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर चर्चा? ये इसलिए होती है क्योंकि यहाँ पर बिहार में जो है छात्र ऑनर्स पेपर लेकर पढ़ते हैं, सब्सिडरी पेपर लेकर भी पढ़ते हैं, तो इसी को लेकर यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपका दिया गया है। तो अब यहाँ पे बोला गया है कि विनिर्दिष्ट विषय को लेकर कम से कम 50% अंक सहित किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जो है आपका स्नातक होना चाहिए। ये बात यहीं पे खत्म होती है, क्योंकि अब यहाँ पे अथवा लिख दिया गया है। अथवा का मतलब यहाँ पे या नहीं, अथवा का मतलब होता है कि अगर ये नहीं तो ये सही, ठीक है। तो यहाँ पर यही चीजें यहाँ पे मेंशन किया गया है हर एक इनके नोटिफिकेशन में, जैसा कि हमने समझा है, आप लोग भी समझे होंगे जरूर। तो यहाँ पे ये बात खत्म हो गई कि 50% के साथ जो है आपका स्नातक होना चाहिए, बात कह दिया गया है। या फिर अगर नहीं है तो स्नातकोत्तर यानी कि मास्टर डिग्री आपने कर रखा है और उसके समतुल्य कोई डिग्री कर रखा है, उत्तीर्ण एवं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद, ये एनसीटी कहते हैं हम लोग यहाँ पे इनको, ठीक है, मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा में स्नातक बीएड होना चाहिए। यानी कि जो भी गाइडलाइन है एनसीटी का उसके अनुसार मान्यता प्राप्त संस्थान से, किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से आपका जो है स्नातक जो है बीएड होना चाहिए। तो स्नातकोत्तर यानी कि आपने पीजी कर रखा है, ध्यान से समझिएगा चीजों को, अगर आपने पीजी कर रखा है तो अलाउड है, लेकिन साथ में आपका जो है स्नातक बीएड होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। यानी कि बीएड तो वैसे भी जरूरी है सर, है ना, ग्रेजुएशन प्लस बीएड प्लस आपका एसटीईटी पेपर 1, यही तीन क्वालिफिकेशन मांगे जाते हैं यहाँ पे। तो अब यहाँ पे इनमें से अगर नहीं है तो स्नातकोत्तर भी किए हैं तो भी आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं विद बीएड, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक जो छात्र हैं हमसे बोले कि सर हमारा 49.5% मार्क्स है, या फिर चलिए 50% से कम ही है, है ना, ये तो बात बोला गया ना यहाँ पे। तो इसके लिए क्या होगा सर कि फिर हम लोग जब फॉर्म भर रहे हैं तो समस्या क्या आ रही है कि फॉर्म भरने जब जा रहे हैं तो वहां पे देखिएगा, देखिए मैं सीधे आपको एप्लीकेशन फॉर्म बता रहा हूँ, दिखला रहा हूँ, ठीक है, मैं कैसे लॉग इन करना ये तो सब कोई जानता है आप लोग, है ना। तो यहाँ पे देखिएगा, तो यहाँ पे जैसे ही आते हैं तो ये छात्र ने अपना जो है विज्ञान विषय सेलेक्ट किया है क्लास 9 to 10 के लिए, ठीक है। क्योंकि देखिए 11th 12th में क्या होता है, 11th 12th में तो आपको स्पेशलाइजेशन हो जाता है किसी सब्जेक्ट को लेकर कि आप उसी सब्जेक्ट के विशेषज्ञ टीचर बनेंगे आप, तो ये तो ठीक है, यहाँ पे कोई समस्या नहीं हो रही है। समस्या यहाँ आ रही है छात्रों को कि सर हम विज्ञान के शिक्षक हैं यहाँ पे और जो है हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है हमारा योग्यता, है ना। तो ये जो है शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यताएं हमें यहाँ पे अपनी सेलेक्ट करनी है। तो हमारा जो है 49.5% है, ठीक है, 49 पॉइंट कितना है तो 5%। तो क्या हम सर यहाँ पे आवेदन नहीं कर सकते हैं? क्योंकि इन छात्र ने क्या किया है कि स्नातकोत्तर भी किया है, यानी कि इन्होंने इस जो है पीजी भी कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर रखा है। तो जाहिर सी बात है कि ये जो है पहले कॉलम को ना देखकर ये दूसरे कॉलम पे आएंगे, क्योंकि इस पे इनका जो है मान्य रखा गया है, है ना, कि 45% से ये क्या लिखा गया है मैं आपको नोटिफिकेशन में पढ़ के बता दूं।
देखिए ये लिखा गया है कि किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से स्नातक, ये बात यहीं पे खत्म हो गई, आपका स्नातक होना जरूरी है तो ठीक है, अथवा अगर आपका स्नातकोत्तर यानी कि उसके समतुल्य कम से कम 45% है ना, ये 45% क्या है सर, देखिएगा थोड़ा सा ध्यान से आप लोग, 45% अंकों के सहित यहाँ पे स्नातक आपका होना चाहिए। ठीक है सर, हमारा जो है 49.5 है, स्नातक है हम, ऑब्लिक दिया गया यानी कि इसका मतलब होता है या, ठीक है, या फिर आप लोग जो है स्नातकोत्तर जो है किए हो, तो ये तो हमने स्नातकोत्तर किया है इन छात्र ने, तो अब फॉर्म भरने में ये तो बात यही खत्म हो गई ना कि देखिए ये तो गाइडलाइन दे दिया गया है, ये एनसीटी के द्वारा ही दिया गया है, स्नातक है 49.5 और साथ में स्नातकोत्तर भी, तो ये तो ऑब्लिक में दिया गया, साथ में नहीं दिया गया, ये या है ये, ठीक है, स्नातकोत्तर है ये, तो स्नातकोत्तर के आधार पे ये छात्र अपना फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पे सीधी सी बात है, तथा मतलब कि और ये क्वालिफिकेशन होना चाहिए। 13 नवंबर 2002 को एक अधिसूचित जारी किया गया था एनसीटी के द्वारा, जो कि क्या था कि मान्यता के लिए आवेदन पत्र था, आवेदन पत्र जमा करने की समय सीमा थी, अध्यापक शिक्षक कार्यक्रमों की मान्यता के लिए मानदंडों और मानकों द्वारा निर्धारण तथा नए पाठ्यक्रम, नए सिलेबस की बात की गई थी। इसके आधार पे यहाँ पे जो है ये तैयार किया गया था 2002 में। अथवा यानी कि या इसके अलावा प्रशिक्षण शुरू करने की अनुमति थी उनको, यानी कि जो उनको ट्रेनिंग देने की अनुमति की बात की गई थी इस नियमावली में, जो कि नियमावली 2002 में दी गई थी। तो आप छात्र आवेदन कर सकते हैं अगर उस समय के आप संबंधित छात्र हैं तो, यही बात यहाँ पे कही गई है। तो इससे तो हमारा कोई लेना देना नहीं है दूर दूर तक, लेकिन ये योग्यता जो है तय कौन करता है, ये एनसीटी ही तय करता है। तो जब यहाँ पे एनसीटी तय कर चुका है सर कि अगर आपका स्नातक में 50% से कम है और स्नातकोत्तर है यहाँ पे 68% है ना, उनका 68% है जैसा कि वो बता रहे थे, या 50% ही है, तो 50% से ऊपर होना है ना, यहाँ पे ऊपर है हम यहाँ पे भाई, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे योग्य हैं तो फॉर्म भरने में ये समस्या क्यों आ रही है? जैसे कि अब ये छात्र यहाँ पे अपने ये सेलेक्ट कर लिए, अब यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन का जो इन्होंने स्ट्रीम डाला है, यहाँ पे अपना जो है स्ट्रीम बता रहे हैं, यहाँ पे ग्रेजुएशन का तो साइंस ग्रुप अपना बता रहे हैं, ठीक है। पासिंग ईयर क्या है, तो मान लीजिए जो भी है इनका 2018 2020 जो भी है इनका, ठीक है, ये बता रहे हैं। इंस्टीट्यूट का नाम और बोर्ड का नाम, अपना मार्क्स बता रहे हैं, और परसेंटेज जैसे ही यहाँ पे 49.5 डाल रहे हैं, है ना, 49.5 डाल रहे हैं या 7 डाल रहे हैं जो भी, तो ये जो है अपलोड करेंगे और तो जब सबमिट कर रहे हैं जाके नीचे, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ले ही नहीं रहा है इनका, है ना, मतलब कि आगे बढ़ने नहीं दे रहा है। ये डिग्री जो है यहाँ पे आपको क्या करना होगा अब, ठीक है, यानी कि इनका परसेंटेज यहाँ पे कम है तो इनको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो है अपना जो है पोस्ट ग्रेजुएशन का भी यहाँ पे अपडेट डाल रहे हैं, ठीक है। अब पोस्ट ग्रेजुएशन का भी अपडेट डाल रहे हैं, यहाँ पे तो ले ले रहा है जो भी इनका 68.8% है, है ना, लेकिन यहाँ पे जो है ये 49 को नहीं ले रहा है। तो इसके लिए कुछ अपडेट किया जाए। मैं बीपीएससी से रिक्वेस्ट करता हूँ या तो इसको ले लिया जाए ऐसी स्थिति में, लेकिन ऐसी स्थिति में अगर ये लेता है तो वैसे भी छात्र आवेदन कर देंगे फिर जो कि पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं किए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो छात्र पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं किया है वो कैसे आवेदन करेगा, क्योंकि सर यहाँ पे तो स्टार मार्क लिया गया है, तो नहीं, आप अगर पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं किए हैं, 50% है आपका, तो यहाँ से बिल्कुल आप अपलोड करके सबमिट कर दीजिएगा, तो उनका सबमिट भी हो जा रहा है। लेकिन जो छात्र यहाँ पे सोच रहे हैं कि सर यहाँ पे हमारा ले नहीं रहा है तो वो क्या करें, तो आप भी यहाँ पे क्या करेंगे, बिल्कुल ब्लैंक छोड़ देंगे इस चीज को, ठीक है। अब यहाँ पे जो है आपको क्या करना है, तो इस पे जो है अपना परसेंटेज पीजी वाला डालना है सिर्फ, और जाके सबमिट कर देना। बाकी सब और डिटेल भी डाल दीजिएगा यहाँ से, तो बाकी सारे डिटेल भी यहाँ पे डाल के और पीजी यहाँ बीएड वाला डाल के और अपना 11th 12th वाला डाल के जो है आप यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। और सबमिट करने के बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, ये सारा सेक्शन कीजिएगा, यहाँ पे अपना जो है जिला सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिला बता दीजिएगा, ये सब अपना तो अपडेट आप डाल ही सकते हैं यहाँ पे। फिर फोटो अपना अपलोड कर दीजिएगा कैमरे से, वेब कैम से, फिर अपना फोटो स्कैन वाला, फिर सिग्नेचर इंग्लिश वाला, फिर हिंदी वाला, ठीक है। तो ये काम आपको कर लेना है दोस्तों, ठीक है। अगर इसमें कोई समस्या आती है आपको आगे चलकर, अब छात्र बोल रहे थे कि भैया अगर यहाँ पे हमें समस्या आगे चलकर आई तो हम क्या करेंगे, जैसे कि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय क्या, तो उस समय आपको जो है अपना गाइडलाइन भी लेके जाना है जो कि आपको एनसीटी ने यहाँ पे बताया है। फिर भी मैं मेरे अनुसार ही नहीं चलिए, आप लोग अपनी पुष्टि के लिए, क्योंकि मैं तो बता रहा हूँ वो ऑथेंटिक चीजें ही है, ठीक है, ऐसा आप कर सकते हैं। क्योंकि पिछली बार जो TRE 1 में छात्रों का पीजी में 50% से अबव था और यूजी में उनका 50% से कम था, तो वैसे लोगों ने आवेदन किया, उनका सिलेक्शन भी हुआ है, वो लोग अभी जो है नियोजित हो चुके, मतलब नियुक्त हो चुके हैं, ठीक है, तो उनका दिक्कत नहीं हुआ। लेकिन आगे चलकर आपके साथ ना दिक्कत हो, इसलिए आप क्या करेंगे, तो आप कॉन्टेक्ट कीजिए बीपीएससी को कि सर ये हमारा गाइडलाइन है, ये हमारा नोटिफिकेशन कहा गया, तो हम एलिजिबल है नहीं, हमारे साथ ऐसी समस्याएं हो रही हैं कहाँ पर, तो फॉर्म भरने को लेकर मेरी तरफ से यहाँ पे तो मैंने जो बताया आपको, इसी प्रोसेस में आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, कोई आगे समस्या नहीं होगी। अब यहाँ पे जो है इन सभी चीजों को लेकर जो मैं आगे आपको ये बता रहा हूँ, ये चीजें क्यों गलत नहीं होगा या क्यों अपडेट नहीं होगा ऐसा, तो इन सभी चीजों को लेकर जो है आगे कोई समस्या ना हो, इसलिए आपको बीपीएससी से कांटेक्ट करने की मैं बातें कह रहा हूँ। आप ईमेल के थ्रू या कॉल करके या फिर पटना जाकर बीपीएससी वहां पे इन सभी चीजों के बारे में जरूर एक बार कंफर्म हो लीजिएगा। वैसे तो मेरे इस वीडियो के माध्यम से मैंने उनको जो है अपील किया है सर से कि इस चीज में सुधार किया जाए सर, कुछ ऐसा वहां पे सिस्टम दिया जाए कि छात्र वहां पे फॉर्म भर सके, नहीं तो छात्र अपना जो है ग्रेजुएशन वाला फॉर्म वहां पे जो मार्क्स है वो नहीं बता पा रहे परसेंटेज में, जैसी परसेंटेज का वहां पे मार्क्स बता रहे वो 50% से नीचे नहीं ले रहा है। और चूंकि ऐसे छात्र जो कि 50% से कम है यूजी में और उनका पीजी में जो है 50% से ऊपर है, तो अप्लाई कर सकते हैं एज पर the notification.
आपकी क्या राय है, आप छात्र जो भी वीडियो देख रहे हैं आपकी क्या राय है इसके ऊपर विचार कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा ये कहाँ तक जेन्युइन है और कहाँ तक सच है और कहाँ तक ये गलत हो सकता है, जरूर बताइएगा। इसके ऊपर भी एक और वीडियो लेकर आऊंगा। अभी के लिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।